हेलो एवरीवन, आइए बात करते हैं multi criteria decision making techniques के बारे में। इन्हें MCDM भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, ये टेक्निक बहुत ज़्यादा हैं, शायद 18-20 के करीब होंगी। इनको हम एक बार समझते हैं क्या है ये techniques. Multi criteria decision making का मतलब है हमें डिसीजन मेकिंग करनी है, लेकिन वहाँ हमारे पास कई क्राइटेरिया हैं। तो पहला तो ये बात हुई कि कौन सा क्राइटेरिया ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिर अगर मेरे पास कई अल्टरनेटिव्स हैं, जैसे ऑप्शंस हैं या ब्रांड नेम्स हैं, तो उनमें से हर क्राइटेरिया के अनुसार हम ओवरऑल चूज़ कैसे करेंगे। तो यहाँ दो में मैं इसको डिवाइड कर रहा हूँ। एक तो है अगर सिर्फ क्राइटेरिया है तो उस पर क्या काम करें हम। तो अगर हमारे पास सिंपल जैसे एग्जांपल है क्या व्हीकल चूज़ करना है तो कौन कौन से क्राइटेरिया, हमने देखा कि इकोनॉमी इंपॉर्टेंट है, मेंटेनेंस उसकी, पावर कितनी है। तो यहाँ अगर हम पेयर्ड कंपैरिजन करें और पेयर्ड कंपैरिजन करके इनका वेट निकालें, इस टेक्निक का नाम है AHP। तो ये ऑर्डर देगा और उनका वेट भी दे देगा। अगर हमारे पास कई हैं ऐसे क्राइटेरिया और हम देखना चाहें इनमें से कौन इंडिपेंडेंट है, कौन डिपेंडेंट है, कौन प्रेडिक्टर है, आउटकम है, और उन सब का एक रैंक भी आ जाए, हायरार्की करके आ जाए, उसका नाम है डी मेटल। डी मेटल में वेट नहीं आएगा जो AHP में आता था, इसमें आपकी इंपॉर्टेंस आ जाएगी और इसमें हमारे DV और IDV टाइप का आ जाएगा। और थर्ड है ISM। जब हम बात करते हैं एक कंप्लीट हायरार्किकल मॉडल की, तो अगर हम बहुत नए एरिया में काम कर रहे हैं तो ISM या इसके जो वेरिएंट्स हैं TISM, फजी ISM, वो ज़्यादा बेहतर हैं। Now second thing comes, let's say हमने AHP यूज़ कर लिया और तीनों के हमारे पास वेट भी आ गए हैं। तो इस केस में अब हम आगे देखते हैं कि यहाँ पे मैंने कैलकुलेट कर लिया कि वेट इकोनॉमी का पॉइंट फोर है, मेंटेनेंस का पॉइंट थ्री, पावर का पॉइंट थ्री है। अब मेरे पास चार अल्टरनेटिव है, टाटा, टोयोटा, मारुति, हुंडई। मैंने लोगों से पूछा कि आप इनको रैंकिंग कीजिए इकोनॉमी के बेस पे। लोगों ने कहा आउट ऑफ टेन मारुति की इकोनॉमी एट है, टोयोटा की हुंडई की सेवन है, टाटा की थोड़ी कम है। मेंटेनेंस के बेस पे अब यहाँ एक चीज़ आएगा, देखिए मेंटेनेंस में हम क्या बोलते हैं, मेंटेनेंस ज़्यादा अच्छा है या कम अच्छा। तो मेंटेनेंस के अगर हम देखें कॉस्ट वगैरह, जितनी कम उतना ज़्यादा अच्छा, इकोनॉमी जितनी ज़्यादा हो वो उतनी बढ़िया है। तो मेंटेनेंस में हम लोअर वैल्यू को प्रेफर करेंगे, ये याद रखिएगा ये पॉइंट कि कहीं हायर वैल्यू अच्छी होती है, कहीं लोअर वैल्यू अच्छी होती है। तो मेंटेनेंस में टाटा सबसे अच्छी है, followed by Maruti and so on. और पावर की बात करें तो टोयोटा सबसे ज़्यादा है, followed by Hyundai and others. तो यहाँ पे हमारे पास वैसे तो काफ़ी टेक्निक है, हम दो की बात करेंगे, एक है TOPSIS और एक है विकोर।
TOPSIS है technique for order of preference by similarity to ideal solution. इसमें हम कुल मिला के तीन चीज़ देंगे, एक तो ऐसा मैट्रिक्स देंगे, एक वेटेज देंगे, और थर्ड हम ये बताएँगे कि ये हर क्राइटेरिया बढ़ता हुआ अच्छा है या घटता हुआ अच्छा है, यानी प्लस या माइनस लिखेंगे। प्लस का मतलब ये जितना ज़्यादा उतना अच्छा, माइनस का मतलब जितना कम उतना अच्छा। तो इसका मतलब एक तो TOPSIS जब भी लगेगा वो A H P plus TOPSIS लगेगा, क्योंकि ए एच पी से वेट आएगा और उसके बाद TOPSIS, आप सीधा TOPSIS नहीं लगा पाएँगे, या तो आपके पास वेट होना चाहिए किसी भी तरह से। और दूसरा एक है विकोर, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, आप इसको कैसे करें। विकोर भी लगभग वही काम करता है जो TOPSIS करता है, पर ये उससे थोड़ा सा अलग है। और ये यहाँ पे एक आता है कॉम्प्रोमाइज सॉल्यूशन, कि आप देखते हैं कि आपका जो बेस्ट है उसके करीब हो और जो वर्स्ट है उससे काफ़ी दूर की तरफ हो। और भी हैं इलेक्ट्रा प्रोमेथी वगैरह, अभी हम बात करते हैं पहले TOPSIS की। आर के अंदर TOPSIS के दो तो पैकेज ही हैं TOPSIS नाम से, और वैसे MCDM एक इसका है, MCDA multi criteria decision aiding process, इसके अंदर भी हमारा TOPSIS है। पर अभी हम इन दो पैकेज की बात करते हैं जो डायरेक्ट हैं और one of the shortest package है ये, जितने मैंने आज तक देखे हैं। TOPSIS में एक ही फंक्शन है बस। इसमें कुल मिला के ये चार बातें पूछेगा, तीन बातें पूछेगा। डिसीजन यानी एक तो मैट्रिक्स दे दीजिए, दूसरा वेट जो एच पी से आए होंगे, और तीसरा इम्पैक्ट। इम्पैक्ट का मतलब है इधर पॉजिटिव और नेगेटिव साइन। और एग्जैक्टली सेम चीज़ है हमारी दूसरे TOPSIS डब्ल्यू एम के बारे में। इसके अंदर भी कुल मिला के एक डाटा फाइल है और एक ही इसके अंदर फंक्शन है। उस फंक्शन में भी वही तीन बातें पूछता है कि आपका मैट्रिक्स कौन सा है, वेट कितना है और आपका प्लस या माइनस बता दीजिए। आइए देखते हैं। तो ये जो डाटा था मेरा 543, इसको एक्सेल फाइल में लेके इंपोर्ट भी कर सकते हैं, या मैंने यहाँ पे एक मिनट के लिए मैट्रिक्स बना लिया है, रो नेम कॉलम नेम देके एम पे देखिए ये वही चीज़ आ गई है 534769, राइट। अब यहाँ पे आई होप आप इससे कोई मतलब परेशान नहीं होंगे। एक मैट्रिक्स बनाते हैं, एन रो मतलब चार रो बना दे, बाई रो मैट्रिक्स बनाए, रो नेम ये कॉलम नेम ये दे दिया हमने। ये मैं मान के चल रहा हूँ कि वेट मैं एच पी से निकाल चुका हूँ। अब यहाँ देखिए जो पहला है इकोनॉमी, वो जितनी ज़्यादा उतनी अच्छी, तो मैंने इसको प्लस से डिनोट किया। मेंटेनेंस जितना कम उतना बढ़िया, तो ये माइनस से किया, और पावर प्लस से किया है। और मैंने यहाँ लिखा T is equal to TOPSIS M, weight is equal to W, impact is equal to I, done. अगर इसको हम देखें, ओके कह रहा है आई नॉट फाउंड, रन नहीं किया मैंने TOPSIS. अगर मैं टी को रन करूं तो ये इस तरह का आता है। तो थोड़ा सा प्रेफर्ड ये है कि इसके साथ ब्रांड भी लिख लें, तो मैंने बस इसको टी में सेव कर दिया जो आउटपुट था TOPSIS का, और उसके रो नेम दे दिए हैं। तो अब हमारे पास रो नेम भी आ गए हैं कि इस क्राइटेरिया से Maruti is the best one, followed by Toyota, followed by Hyundai and the Tata ये इन्होंने निकाला है। अच्छा कैसे निकाला ये? आओ एक बार क्लियर दोबारा करके देखें और एक छोटा सा पॉइंट भी। ये हमारा डाटा है, वेटेज सबसे ज़्यादा है इकोनॉमी का। तो आप देखिए इसमें कौन है, मारुति आउट परफॉर्म्स अदर्स ना इकोनॉमी में। फिर आता है सेकंड क्राइटेरिया इक्वली इंपॉर्टेंट है मेंटेनेंस। मेंटेनेंस में भी नॉट बैड, मारुति का वेट आ, कम है, हालाँकि टाटा का सबसे कम है पर मारुति का भी ओके है। पावर में मारुति पीछे है ऑब्वियसली, वहाँ टोयोटा आगे है। तो आप देख रहे हैं कि जिसका वेटेज सबसे ज़्यादा है वो फर्स्ट प्रायोरिटी पे दिखेगा आपको। तो अगर मैं एक मिनट के लिए, तो मैंने यहाँ पे टी है आउटपुट, तो हमें मिला कि मारुति सबसे अच्छा है इसमें, नंबर दो पे है हमारा टोयोटा और नंबर तीन पे है हमारा हुंडई एंड टाटा। एक मिनट के लिए मैं एक काम करता हूँ, इसका वेटेज कम कर देता हूँ और मैं ये बोलता हूँ कि नहीं, मुझे तो पावर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी दूसरे सेट ऑफ एक्सपर्ट्स ने बोला कि पावर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसका मतलब अब सडनली टोयोटा का चांस बढ़ जाना चाहिए और वो भी 50 परसेंट हमने कर दिया है, तो टोयोटा के काफ़ी ब्राइट चांसेस होने चाहिए। रन करें तो अब नंबर वन पे आ रहा है टोयोटा, नंबर टू पे आया है हुंडई एंड सोन। देख रहे हैं आप, टोयोटा का सबसे ज़्यादा, फिर हुंडई, फिर बाकी। ऐसे नहीं है सिर्फ पहला कवर करता है, बाकी सारे भी करता है, पर वेटेज काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे। तो TOPSIS आपको क्विकली एक सॉल्यूशन दे देता है कि आप अपना क्राइटेरिया एएचपी से लाएं, अपना एक मैट्रिक्स ये कस्टमर से डिफाइन करें जो एक्सपर्ट्स हैं, पाँच सात लेके उनका एवरेज ले सकते हैं और TOPSIS को रन कर दें। दूसरा जो है ये भी एग्जैक्टली सेम चीज़ देता है, ये पहले से पैकेज से है आउटपुट और रिक्वायर TOPSIS डब्ल्यू एम, इससे भी वही आता है। कैलकुलेट कर लें, टोयोटा का सिक्स फाइव सिक्स फाइव है तो रैंक वन पे six five six five Toyota है और टाटा है point three three seven three three seven, ये एग्जैक्टली सेम आता है। दो पैकेज हैं, दोनों से आप एग्जैक्टली सेम चीज़ कर सकते हैं। ओके, क्वेरी आ रही है डी प्लस डी माइनस क्या है, ये अगर आप इसके मैनुअल कैलकुलेशन करते हैं तो वहाँ पे ये रिक्वायर्ड होते हैं, तो अभी आप इसको छोड़ सकते हैं। मैनुअल कैलकुलेशन में इंटरेस्टेड हैं तो उसके कई यूट्यूब पे वीडियोस हैं जो बताया कि TOPSIS कैलकुलेट कैसे होता है। सिंपल से स्टेप्स हैं पर आर के अंदर और भी सिंपल है ये। So this was about choosing the best alternative using the TOPSIS. So let's stop here. Thank you.